हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ में एक और रेसिपी लेके आई हूँ। तो ये है गुजिया की रेसिपी। तो जैसे कि आप लोग को पता है कि होली का फेस्टिवल आने वाला है, सबके घरों में गुजिया बनती हैं। तो आज मैं इसी की वीडियो आपके साथ शेयर करूँगी। ये है खोया की और सूजी की गुजिया, एकदम क्रिस्पी करारी गुजिया। तो गुजिया बनाने के लिए मैंने ले लिया है कुछ ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स अपने चॉइस के अकॉर्डिंग, कुछ खरबूजे के बीज और इलायची। अभी मैंने इनका छिलका नहीं निकाला है। और ले लिया है मैंने नारियल, मैंने घर में ही इसको कद्दूकस किया था, आप नारियल का बूरा भी ले सकते हो। और ये ले ली चीनी, चीनी को भी हम पीस लेंगे। और ये है मेरा होममेड मावा जो मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपके साथ शेयर किया था, आप देख सकते हैं। और ये है आधा किलो सूजी और ये है ढाई सौ ग्राम के लगभग घी। तो यहाँ पे मैंने सारी चीज़ें ले ली है और उसके बाद मैं सबसे पहले ड्राई फ्रूट्स को फ्राई कर लूँगी। तो ड्राई फ्रूट फ्राई करने के लिए मैंने ले लिया है एक चम्मच घी और घी थोड़ा सा मेल्ट हो जाए उसके बाद मैंने काजू और बादाम अच्छे से उसमें फ्राई कर लिए हैं। थोड़ा सा इसको फुल फ्लेम पे फ्राई करना है, ये बहुत जल्दी फ्राई हो जाते हैं। बस इसका हल्का सा कलर चेंज हो गया, इसको मैंने निकाल दिया है, ठंडा होने के लिए रख दिया। और उसी सेम फ्राई पैन में मैंने खरबूजे के बीज ले लिए और खरबूजों के बीज को भी हम हल्का बहुत फ्राई करेंगे जब तक वो थोड़े चटके। उसके बाद मैंने ले लिया है नारियल का बूरा, तो उसको भी मैं अच्छे से फ्राई कर लूँगी। हल्का सा फ्राई करना है, ज़्यादा नहीं करना है। सारे ड्राई फ्रूट्स फ्राई होने के बाद मैंने ले लिया है फ्राई पैन में घी और उसके बाद मैं इसमें डालूँगी सूजी। सूजी को हम भून लेंगे। तो सूजी भूनने के लिए मैंने ले ली है आधा केजी सूजी और इसको घी में मैंने मिक्स कर लिया है। और घी और सूजी को पहले आपको अच्छे से मिक्स करना है ताकि जितना भी आपका घी है वो सूजी में मिक्स हो जाए। उसके बाद आपको मीडियम फ्लेम पे इसको भूनना है जब तक इसका कलर गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। और फुल फ्लेम बिल्कुल नहीं करना है। अगर आपको ऐसा लगे कि आपकी सूजी जल रही है नीचे से, मतलब उसका कलर ज़्यादा ही ब्राउन हो रहा है, तो आप फ्लेम लो भी कर सकते हो। तो मैंने इस पूरी प्रोसेस में मीडियम फ्लेम पे ही इसको चलाया है और बस चलाते रहना है, इसको छोड़ना नहीं है। सूजी को भूनने में मुझे पंद्रह से बीस मिनट लगे हैं और सूजी को आपको फुल फ्लेम पे बिल्कुल भी नहीं भूनना है, नहीं तो क्या होगा वो सिर्फ जल जाएगी और पकेगी नहीं। तो देखो यहाँ पे हल्का हल्का सा सूजी का कलर चेंज हो चुका है और अब मैं इसको मतलब लगातार चलाते रहूँगी।
सूजी मैंने अच्छे से भून ली है और अब हम इसका गैस कर देंगे ऑफ़ और देखो इसका कलर एकदम गोल्डन ब्राउन हो चुका है। सूजी भूनने के बाद अब मैं गूंद लूँगी गुजिया के लिए आटा। आटा गूंदने के लिए मैंने ले लिया है आधा के जी मैदा और घी और पानी। तो अब हम आटा गूंदने के लिए सबसे पहले जो हमने मैदा लिया है उसमें बीचों बीच में हम डाल देंगे घी को। घी डालने के बाद हम मैदे को और घी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हाथ से हम अच्छे से इसको मिक्स करेंगे और एकदम मसलते हुए हम इसको गूंदेंगे। और अभी पानी नहीं डालना है, बस आपको मैदे और घी को ही मिक्स करना है। जब तक कि एकदम ऐसा मतलब घी और मैदा एकदम मिक्स ना हो जाए, तब तक आपको मिक्स करना है। और दोनों हाथों से आपको इसको मिक्स करते हुए मतलब एक डो जैसा बना लेना है कि आपका मतलब घी अच्छे से मिक्स हो गया। अभी देखो कहीं थोड़ा थोड़ा सा आटा बचा है, थोड़ा घी तो ऐसे नहीं छोड़ना है। मतलब इसको अच्छे से करना है। अगर आपका आटा अच्छा तैयार होगा तो आपकी गुजिया भी बहुत सॉफ्ट बनेगी। तो ये देखो मैं इस तरीके से दोनों हाथों की हेल्प से इसको मिक्स कर रही हूँ ताकि घी अच्छे से मिल जाए मैदे में। और घी अच्छे से मिलने के बाद हम थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी डालेंगे और एकदम से पानी नहीं डालना है। और इसको गूंदने के लिए मैंने सिर्फ आधा ग्लास पानी का यूज़ किया होगा। तो ये देखो यहाँ पे आटा एकदम से पूरा घी में मिक्स हो चुका है। और अब हम थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी मिक्स करके इसका टाइट एकदम डो तैयार कर लेंगे। तो थोड़ा थोड़ा पानी मिक्स करना है, एकदम से ज़्यादा पानी नहीं आपको डालना है, बस थोड़ा थोड़ा ही आपको पानी मिक्स करना है।
तो इसी तरीके से मैंने इसका एकदम टाइट सा आटा तैयार कर लिया है। फिर मैंने जो सूजी मेरी रोस्ट हो चुकी थी उसको मैंने एक परात में खाली कर दिया और इसी में सेम फ्राई पैन में मैंने जो खोया था उसको मैंने थोड़ा सा गर्म करूँगी क्योंकि ये मैंने फ्रिज में रखा था। तो चलो फिर अब बनाने की प्रोसेस करते हैं।
तो मसाला बनाने के लिए सारी तैयारी मैंने कर ली है। रोस्टेड काजू बादाम को मैंने कट कर लिया है, इलायची का पाउडर बना लिया है, चीनी का पाउडर बना लिया है और यहाँ पे ले लिया है मैंने सूजी। तो अब हम सूजी में मिक्स करेंगे सबसे पहले खोया, जो खोया हमने हल्का सा गर्म किया था, और रोस्टेड काजू बादाम, इनको मैंने कट करा है, मिक्सी में चॉप नहीं करा। और इलायची पाउडर, इलायची पाउडर ज़्यादा ज़्यादा डालें ना तो ज़्यादा अच्छा होता है। और डाल दिए किशमिश, और ये जो मैंने नारियल का बुरादा और खरबूजे के बीज लिए थे वो भी मैंने इसमें मिक्स कर लिया।
फिर मैंने ले ली है पिसी हुई चीनी। चीनी पिसी हुई तो ज़्यादा अच्छी रहती है, या तो आप घर में पीस सकते हो, मैंने घर में ही इसको पीसा है और मिक्सी में पीस लिया था। अब हम इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाए। तो मैं इसको मिक्स कर लूँगी।
अब मैं इस मसाले को ना हाथ से मिक्स कर रही हूँ क्योंकि जो खोया था वो हमारा अच्छे से मिक्स नहीं हो रहा है इसमें। तो हाथ से मिक्स करने से ना एकदम अच्छे से मिक्स हो जाएगा ये। और यहाँ पे देखो अच्छे से सारा मसाला मिक्स हो चुका है, खोया अच्छे से मिल गया है, चीनी मिल गई है, सारे ड्राई फ्रूट्स उसमें मिल चुके हैं। तो बस ये हमारा मसाला हो गया है रेडी। अब हम बना लेते हैं गुजिया। तो गुजिया बनाने के लिए मैंने ले लिया आटा। आटे को मैंने एक बार और गूंद लिया था क्योंकि वो मैंने थोड़ा सा गूंदा था। अब मैं हम जितना हमें आटा चाहिए है सिर्फ हम उतना ही उसमें से निकालेंगे। एक दो लोई के लिए हम निकाल लेंगे और ज़्यादा आटा आपको ढक के रख देना है, नहीं तो क्या होता है ना वो सूख जाता है। तो मैं आटे को इस तरीके से एकदम गोल गोल सा बेल ले, पहले हाथ से बेल लेती हूँ और उसके बाद फिर मैं इसको चाकू से कट करूँगी ताकि ये छोटे छोटे पीसेस में कट हो जाए। अब हमने लोई लेके पतला पतला बेल लेना है, एकदम पतला पतला सा बेलना है, मोटा बिल्कुल नहीं बेलना है। आप देख सकते हो कि मैंने इतना पतला पतला बेला है। और अब मैं इसको डाल दूँगी इसके सांचे में। और उसके बाद मैं ज़्यादा आपको नहीं भरना है, इतना भी नहीं भरना है कि वो एकदम बाहर निकल जाए। तो मैं दो चम्मच इसमें डालूँगी और उसके बाद इसको अच्छे से हम पैक कर लेंगे। और पानी लगाना ना भूलें क्योंकि बिना पानी लगाए ना ये चिपकता नहीं है। पानी लगाने से एकदम से चिपक जाता है। और इसको अच्छे से प्रेस करना है और उसके बाद में फिर इस जो लेफ़्ट ओवर आटा है उसको निकाल देना है। और ये देखिए आपकी शानदार सी गुजिया बनके हो गई है रेडी। इतनी अच्छी गुजिया बनी और इसी तरीके से मैंने सारी गुजिया बना ली है। और गुजिया को अब मैं कर लूँगी फ्राई। तो फ्राई करने के लिए मैंने ले लिया तेल। तेल को एक बार मैंने फुल फ्लेम पे अच्छे से कुक कर लिया, फिर मीडियम फ्लेम पे मैंने सारी गुजिया को फ्राई किया ना, ताकि इनका कलर एकदम अच्छा गोल्डन गोल्डन सा हो। नहीं तो क्या होता है ना, अगर आप फुल फ्लेम पे पकाओगे तो अंदर से गुजिया कच्ची रहेंगी और बाहर से उनका कलर एकदम ब्लैक हो जाएगा। तो मैंने इस तरीके से मीडियम फ्लेम पे ही इसको रखा और दो तीन गुजिया मेरी मतलब अच्छे से प्रेस नहीं हुई होंगी ना तो वो फट रही थी। तो मैंने जैसे ही मुझे पता चला कि वो फट रही हैं तो उसी समय आपको गुजिया निकाल देनी है, नहीं तो आपका पूरा तेल ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ पे मेरी दो तीन गुजिया हुई थी, मतलब मैंने जितनी भी गुजिया बनाई उसमें से दो तीन गुजिया मेरी फटी थी। तो मैं इनको ना तुरंत ही निकाल लूँगी, नहीं तो फिर बाद में पूरा तेल ख़राब हो जाता है, फिर वो सारा और गुजिया में भी चिपक जाता है। तो बस यहाँ पे मेरी गुजिया जैसे जैसे इनका कलर गोल्डन ब्राउन होता है तब तक मैं निकालते रहती हूँ। और इसी तरीके से मैंने सारी की सारी गुजियाओं को फ्राई कर लिया है। और फ्राई करने के लिए आपको गैस हमेशा मीडियम ही रखनी है, फुल फ्लेम पे बिल्कुल भी नहीं कुक करना है इनको। बस आपको धीरे धीरे इनको पलटते रहना है। एक साइड से अगर इसका कलर अच्छा गोल्डन ब्राउन हो जाए तो आपको दूसरी साइड से इसको पलट लेना है। और इसी तरीके से मैंने सारी की सारी गुजिया बना ली और ये हमारी गुजिया बनके हो गई है रेडी।
तो आप देख सकते हो कि सारी की सारी गुजिया मैंने बना ली है और आप इसका कलर भी देख सकते हो, ना ज़्यादा वाइट सा कलर है, ना ज़्यादा ब्राउन, एकदम अच्छे से कुक हो चुकी हैं। तो फ्रेंड्स, इस होली में आप लोग भी घर पे ही गुजिया बनाइए और अपनी फैमिली के साथ एंजॉय करिए। Thanks for watching.